नमस्ते सदावत्सले मातृभूमि। आज ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का एक बड़ा इंडिकेशन आया, फैसला तो अभी नहीं आया, लेकिन ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का बड़ा इंडिकेशन आया और ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने आज जो टिप्पणी करी इस तथाकथित Kisan andolan पर, वो मुझे लगता है कि बहुत महत्वपूर्ण है और वो टिप्पणी इतनी महत्वपूर्ण है कि हम सभी को विचार करना पड़ेगा। हम सबको ये विचार करना चाहिए कि क्या मेरा राइट है और कितना है, उसकी लिमिट क्या है, उसकी परिसीमा क्या है और उसका ड्यूरेशन क्या है, किस हद तक हमारे फंडामेंटल राइट्स हैं। मैं बहुत बार कहता हूं कि जिस समय आपको याद होगा कि जिस समय कन्हैया कुमार बैठा था और जे एन यू में इस तरह के आंदोलन कर रहा था, भारत तेरे टुकड़े होंगे और हमें चाहिए आज़ादी, ब्ला ब्ला ब्ला, उस समय मैंने बार बार कहा था, काफ़ी न्यूज़ चैनलों पर कहा था, आज भी मैं काफ़ी न्यूज़ चैनलों पर मैंने ये बात कही है कि देखिए ये जो फंडामेंटल राइट है ना हमारा, ये हमको अधिकार इसलिए दिया गया है कि हम उसका उपयोग करें, हमें अधिकार इसलिए नहीं दिया गया है कि हम उसका दुरुपयोग करें। किसी भी चीज़ का आप एक बात हमेशा ध्यान रखिएगा कि हम दोहन करें किसी भी जो हमको ईश्वर ने, कायनात ने या संविधान ने हमको दिया है, उसका दोहन करें, उसका शोषण न करें। और अगर हम शोषण करना शुरू करते हैं तो प्रकृति अपना हिसाब लेती है, संविधान अपना हिसाब लेता है, कोर्ट को दूसरे रास्ते अपनाने पड़ते हैं और सरकारों को हम अवसर देते हैं। आज जैसे केंद्र की सरकार बैठी हुई है, केंद्र की सरकार के सामने किसानों ने, शुरू में तो किसान ही थे, बाद में बहुत सारे लोग उसमें और जुड़ गए, क्योंकि कुछ मूवमेंट टाइप का चल रहा था तो कुछ लोगों का स्वभाव बन गया है कि वो देश में कैसे डिस्टर्ब करें देश को। मैं सरकार के डिस्टर्ब करने की बात नहीं कर रहा हूँ, वो देश को कैसे डिस्टर्ब करें इसका अवसर ढूंढते हैं। किसानों के आड़ में पीछे खड़े हो गए, किसानों के कंधे पर बंदूक रखकर चलाने लगे। ये जो पूरा प्रकरण हमारे सामने आया या हमारे देश में चल रहा है, इसमें मैंने बार बार कहा है कि दोहन करिए, शोषण मत करिए, नहीं तो हिसाब स्वयं लेंगे। और हम सरकार को अवसर दे रहे हैं। कैसे अवसर दिया कि जिस समय ये Kisan andolan शुरू हुआ, सरकार ने वार्ता करने के लिए सबको इनवाइट किया विज्ञान भवन में। आप समझ सकते हैं कि देश का सबसे ज़्यादा आलीशान अगर कोई हॉल है या कोई स्थान है तो वो विज्ञान भवन कहा जाता है। विज्ञान भवन में सरकार ने इनवाइट किया, बाकायदा बात की, लिखित रूप से उनसे आ, उनकी उनकी प्रॉब्लम्स मांगी। साथ में सरकार ने यह भी कहा क्लॉज बाय क्लॉज हम उस पर डिस्कशन करेंगे, ओपन डिबेट करिए, क्लॉज बाय क्लॉज डिबेट करिए। अगर तीन बिलों में क्लॉज नंबर वन यानी कि उसका section one two three four five six, एक एक सेक्शन पर एक एक चर्चा करिए।
What was wrong in that? ये तो हमें करना ही चाहिए कि अगर हम उससे मिसअंडरस्टैंडिंग बन रही है, किसी की भी मिसअंडरस्टैंडिंग बन रही है और सरकार को लगता है कि इससे अच्छा है, तो दोनों पार्टी बैठकर क्लॉज बाय क्लॉज, जैसे सुप्रीम कोर्ट में चर्चाएं होती हैं, जैसे शास्त्रार्थ होते हैं, जैसे डिबेट होती है, जैसे यू एस में रिपब्लिकन और डेमोक्रेट्स के बीच में रिपोर्ट होती है, कुछ पॉइंट बना लिए जाते हैं, दोनों प्रेसिडेंट के उम्मीदवार खड़े होते हैं, एक दूसरे को जवाब देते हैं, कोई मॉडरेटर उस पर क्वेश्चन करता है। तो मॉडरेटर की यहाँ आवश्यकता इतनी सी है कि वो बिल का एक एक क्लॉज पढ़ेगा और पढ़ने के बाद दोनों पार्टियों को कहेगा कि भाई आप अपनी अपनी बात कहिए जो आप कह सकते हैं, और इसमें क्या अच्छाई और खामियां आपको लगती हैं वो आप बताइए, उन अच्छाइयों और खामियों के आधार पर हम निर्णय ले लेंगे। अगर वो बिल में जो कुछ लिखा है वो गलत है या आपको लगता है कि गलत है और ये सर्वमान्य आपके आपके तर्क बिल्कुल ठीक है, तो वो वापस ले लिया जाएगा, वो संशोधन कर लिया जाएगा। क्योंकि सरकार किसी की भी इसलिए नहीं बैठती कि वो अपनी हेकड़ी दिखाए, सरकार इसलिए बैठती है कि ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम लोगों का भला हो, और मैक्सिमम लोगों का भला के लिए अगर सरकार ने कुछ सोचा है तो आपको लगता है कि ये गलत है तो आपको चर्चा करनी चाहिए, बैठना चाहिए। ये सब कुछ सरकार ने किया। चर्चा लंबी हुई, सरकार से आग्रह किया गया कि एम एस पी चली जाएगी, तो उन्होंने कहा एम एस पी नहीं जाएगी, हम आश्वासन देते हैं। बोले लिखित आश्वासन देते, और सरकार ने कहा हम लिखित आश्वासन दे देंगे। ए पी एम सी यानी कि जो <coughs> मंडियां हैं वो मंडियां खत्म हो जाएंगी, तो उन्होंने कहा हम मंडियों को और सुदृढ़ करेंगे, उसमें और पैसा डालेंगे, उसमें और हाईटेक करेंगे मंडियों को, वहाँ कंप्यूटर सिस्टम ये वो सब लगाकर आपको पूरे मार्केट की वहाँ जानकारी मिले ऐसा वहाँ तय करेंगे, यानी कि उसको और हाईटेक कर देंगे, आपको अच्छी सुविधा मिलेगी। इसके बाद लोगों ने लिख कर दिया कि एक एक प्रस्ताव गया, उस प्रस्ताव के क्लॉज सिक्स में लिखा गया कि ये जो एक्टिविस्ट कई वर्षों से जो एक्टिविस्ट सरजुल इस्लाम या कन्हैया कुमार या ये शैला रशीद, ये बहुत सारे एक्टिविस्ट, ये एक्टिविस्टों को छोड़िए, ह्यूमैनिटी ग्राउंड पर छोड़िए, activism is the fundamental right. अब एक्टिविज्म के नाम से आप ये कहेंगे कि वो चिकन नेक है असम में, उसको ख़त्म कर दिया जाएगा, नॉर्थ ईस्ट को काट दिया जाएगा, आप ये कहेंगे इंशाअल्लाह टुकड़े होंगे, आप ये कहेंगे हमें चाहिए भारत से आज़ादी, तो ये एक्टिविज्म है क्या? इसको एक्टिविज्म तो नहीं कहते। खैर वो आ, लोगों ने उसका अच्छा और ख़राब प्लस माइनस जो भी कहा हो, लेकिन मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया। मैंने जिस दिन सुप्रीम कोर्ट पहुंचा था उस दिन भी कहा था कि पिटीशन सुप्रीम कोर्ट जा रही है। सुप्रीम कोर्ट पिटीशन पहुंच गई। किसके द्वारा पहुंची? सुप्रीम कोर्ट पिटीशन डाली गई लोगों के द्वारा, दिल्ली के लोगों के द्वारा कि साहब हम चारों ओर से बंधक बने हैं, मेरा क्या दोष है, हमको दिल्ली से बाहर आने जाने का अधिकार है, हमारा व्यापार डिस्टर्ब हो रहा है। सत्तर हजार करोड़ आप सोच लीजिए कि एक अनुमान के अनुसार सत्तर हजार करोड़ का लॉस हो चुका है। इस कोरोना टाइम पर जो लॉस चल ही रहा था, उसके बाद जब मार्केट खुली तो उसके बाद सत्तर हजार करोड़ रुपए का लगभग लॉस हो चुका है वहां। अब ये सत्तर हजार करोड़ रुपए का जो लॉस हो गया है, इसी से एम एस पी तय होता है, इसी से सरकारें खरीद फरोख्त करती हैं। मामला सुप्रीम कोर्ट गया, सुप्रीम कोर्ट ने कहा आज कि देखिए आपका right to protest fundamental right हो सकता है, आप अपनी बात कहिए, किसी ने कभी मना नहीं किया, आप अपनी बात सशक्तता से कहिए, कोई बार समस्या नहीं है, आप सरकार से कम्युनिकेशन करिए, कोई समस्या नहीं है, और आपको आपके जो राइट हैं वो हम कर्टेल नहीं कर रहे, आपके राइट हम रोक नहीं रहे, और हमको रोकने का अधिकार हमको नहीं रोकना चाहिए, ऐसा उन्होंने बोला। लेकिन साथ में जो उन्होंने टिप्पणी करी, उन्होंने कहा इस पर हम एक डेट फिक्स कर देते हैं कि पहले ये तय हो कि कब, कितना और कैसे। यानी कि क्या कोई लिमिट है किसी आंदोलन की? क्या उस आंदोलन में कोई समय है क्या? कोई स्थान तय करेंगे क्या? मैं आपको बता दूं कि शाहीन बाग वाले मामले में उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ने कहा था आप प्रोटेस्ट करिए, हम आपको नहीं रोक रहे, लेकिन आप एक पार्टिकुलर स्थान पर करिए, सरकार आपको स्थान प्रोवाइड करेगी, वहां पर जाकर करिए। आपको रामलीला मैदान में जाना है, आपको राजघाट जाना है, जहां कहीं भी संख्या के अनुसार कोर्ट को लगता है, वो सरकार को लगता है कि यहाँ पर ये लोग सब लोग समा जाएंगे तो वहां पर करिए, जंतर मंतर पर समा जाएंगे तो करिए। इस मामले में भी सरकार ने उनको ऑफर किया कि बुराड़ी का ग्राउंड बड़ा बड़ा ग्राउंड है, आप बुराड़ी के ग्राउंड में बैठिए, हम आपसे वार्ता वहां करेंगे। सब व्यवस्थाएं सरकार ने करने का वचन दिया कि हम आपको सब व्यवस्थाएं भी देंगे, खाने पीने की जुगाड़ भी, इसका मतलब होगी अगर व्यवस्थाएं होगी, सोने बैठने का इंतजाम होगा। लेकिन लोग तो इस बात पर अड़े हुए हैं कि हम जंतर मंतर जाएंगे। अभी इतनी बड़ी संख्या जंतर मंतर में एक तीन हजार लोग इकट्ठे होते हैं तो तीन हजार लोगों के बाद वहां जाम लग जाता है। तो इतनी बड़ी संख्या जंतर मंतर में कैसे हुई? अगर जंतर मंतर ये लोग चले जाते हैं, कोई भी बड़ी संख्या लेकर चला जाता है, तो नई दिल्ली पूरी बंद हो जाएगी, बंधक हो जाएगी, नई दिल्ली बंधक हो जाएगी। और नई दिल्ली के बंधक होने का मतलब है पूरे देश की सरकार बंधक हो गई। केवल दिल्ली, हरियाणा और पंजाब नहीं है, पूरा देश है, उनको पूरा देश देखना होता है। इसलिए वो ये ये जो ट्रिकी तरीके से कहा गया कि हमको वहां पर जगह दीजिए, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हम ये तय करेंगे कि धरना प्रदर्शन कितना कहां हो सकता है। इससे पहले मैं आपको बताऊं कि डॉक्टर अंबेडकर ने पच्चीस नवंबर सन उन्नीस सौ उनचास को एक स्टेटमेंट दिया पार्लियामेंट के अंदर। उन्होंने कहा देखिए हम संविधान पास करने जा रहे हैं, हम स्वतंत्र देश बन चुके हैं, हमने सभी प्रकार की समस्याओं के लिए कोई ना कोई फोरम बनाया। अगर आपकी कोई समस्या होती है तो आप उस फोरम में जाकर अपनी बात कह सकते हैं। धरना प्रदर्शन, स्ट्राइक, ये अब संवैधानिक नहीं होगा।
ये संविधान के संविधान में इसको कोई स्थान नहीं दिया गया है। आज डॉक्टर अंबेडकर की जो बात है वो डॉक्टर अंबेडकर वादी जो अपने आप को कहते हैं, जो अपने आप को कहते हैं हम डॉक्टर अंबेडकर के फॉलोवर हैं, वो भी मानने को तैयार नहीं, डॉक्टर अंबेडकर को ही मानने को तैयार नहीं। इसलिए सुप्रीम कोर्ट को ये कठोर टिप्पणी करनी पड़ी। और मुझे जहां तक लगता है कि शाहीन बाग का जो डिसीजन है उस डिसीजन को ही रिपीट करने वाले हैं, क्योंकि आम आदमी के जो फंडामेंटल राइट्स हैं, मैं आपको बताऊं कि हमारे फंडामेंटल राइट्स हैं, लेकिन कब कब तक हमारे फंडामेंटल राइट सिर्फ वहां तक हैं जहां तक दूसरे के फंडामेंटल राइट शुरू नहीं होते। जैसे मेरा राइट है कि मैं हाथ हिलाकर चलूंगा, आप चलिए कोई समस्या नहीं, लेकिन जहां पर कोई दूसरा व्यक्ति खड़ा है उसके कहीं टच ना हो जाए, अगर उसके टच हो जाता है तो आपका फंडामेंटल राइट होने के बावजूद आप अपराधी हो जाएंगे। इसलिए फंडामेंटल राइट तो है, लेकिन ऐसा फंडामेंटल राइट नहीं कि आप एक लिमिट क्रॉस कर जाएंगे और लिमिट क्रॉस करके आप अपराध की श्रेणी में भी पहुंच जाएंगे। अब ये जो <clears throat> Delhi जाम का प्रोसेस चल रहा है, इस दिल्ली चौक में जो स्टेज पहुंच गई है वो अब अपराध की कैटेगरी में पहुंचती जा रही है, क्योंकि दिल्ली वासियों को इनकन्वीनियंस, पहले तो ये कोरोना के चक्कर में इतनी बड़ी समस्याएं हुई और अब दिल्ली के जो लोगों को काम खुला है, आना जाना शुरू हुआ है, वो सब आपने रोक दिया है। तो उस आम आदमी की जिसकी बहादुरगढ़ में मिलें लगी हुई हैं, जिसकी सोनीपत पानीपत में मिलें लगी हुई हैं, जिसकी गुड़गांव में मिलें लगी हुई हैं, वो कैसे सर्वाइव करेंगे? इसलिए उनके फंडामेंटल राइट इन्फ्रिंज हो रहे हैं। तो आम आदमी के फंडामेंटल राइट जहां से इन्फ्रिंज होना शुरू हो जाते हैं वहीं से दूसरे व्यक्ति को कोई भी फंडामेंटल राइट है वो वहां उसकी लिमिट हो जाती है, और अब अपनी लिमिट क्रॉस करता है तो वो अपराध की कैटेगरी में आता है। सरकार बात करने को तैयार है, बुराड़ी में आपको बिठाने को तैयार है, आप बुराड़ी में बैठकर उनसे खूब सारी चर्चा करिए, आप बताइए कि आपको क्या प्रॉब्लम है, क्या प्रॉब्लम हो सकती है, क्या नहीं है। वो क्लॉज बाई क्लॉज डिस्कशन करने को तैयार हैं, ओपन मंच पर क्लॉज बाई क्लॉज डिस्कशन करने को तैयार हैं। इससे ज्यादा मुझे लगता है कि कोई भी सरकार स्वतंत्र भारत में आज तक उसने ऑफर नहीं किया, आज तक इतना बड़ा ऑफर किसी ने नहीं किया कि अगर हमने कानून पास करके रखा है तो आप clause by clause, section by section, point by point, जितने पॉइंट हमने कानून में बनाए उन पर सब पर खुले हृदय से चर्चा करिए। जहां पर हमको लगेगा कि ये जो कानून है ये कानून आपके आप हमको कन्विंस कर लेते हैं तो हम वो कानून हटा देंगे। सरकार का ये भी कहना है, और सरकार का कहना क्या है, मीडिया रिपोर्ट्स भी आ रही हैं कि पूरे देश में एंटी Kisan andolan भी आंदोलन चल रहा है, जिसमें लोग कह रहे हैं कि इस कानून से हमको लाभ हो रहा है, ये कानून आपने हटाया तो हम धरना प्रदर्शन शुरू कर देंगे और देश जाम कर देंगे। अभी दस बारह संगठनों ने आकर सरकार से भेंट भी की और उन्होंने एक प्रपत्र दिया और उन्होंने कहा कि हम आपसे आग्रह करते हैं कि इस कानून को वापस मत लीजिए, इसमें जो कमियां हैं उनको दूर आप करिए, हमें कोई समस्या नहीं, लेकिन इस कानून को वापस लेने का मतलब हमारे रिस्ट्रिक्शन जारी रहेंगे और अब हमारे सामने बहुत बड़ी समस्याएं आने वाली हैं।
इसलिए अगर आपने ये कानून वापस लिया तो हम आंदोलन कर देंगे। अब बताइए, सरकार अगर कानून वापस लेती है तो दूसरे लोग आंदोलन कर देंगे, सरकार कानून रखती है तो आप आंदोलन कर रहे हैं। तो आंदोलन के तरीके क्या हों? क्या कोई फोरम नहीं है जहां पर हम उसका डिस्कशन कर सकते हैं? क्या कोई स्थान नहीं है जहां पर हम उसका डिस्कशन कर सकते हैं? क्या कोई और तरीका नहीं है जिससे हम उसको सॉल्व कर सकते हैं? और कुछ नहीं आपको समझ में आता तो पांच साल बाद सरकार बदल दीजिएगा। आपके पास वोट की पावर है, स्टेटों में वोट की पावर है। जहां तक ए पी एम सी की बात आती है, जहां पर एम एस पी की बात आती है, वो स्टेट सब्जेक्ट है। फिर भी केंद्र की सरकार उसको आश्वासन दे रही है, आपको लिखित आश्वासन देने को तैयार, लेकिन आप कहेंगे सरजुल इस्लाम को आजाद कर दीजिए, आप कहेंगे कि ये जो बहुत सारे लोग जो इंशाअल्लाह करते घूम रहे हैं या जो जे एन यू में प्रदर्शन कर रहे हैं, जादवपुर यूनिवर्सिटी में प्रदर्शन कर रहे हैं, ए एम यू में प्रदर्शन कर रहे हैं, जामिया मिलिया वाले हैं, इनको छोड़ दीजिए। ये जो सी ए ए के प्रोटेस्ट में बहुत सारे आंदोलन चल रहे थे और बहुत सारे स्टेटमेंट थे, इनको छोड़ दीजिए। ये मुझे नहीं लगता कि ये जस्टिफाइड है और सरकार इसको करेगी भी कभी। इसलिए सरकार के सामने इस समय मजबूरी है। अब तरीका यही है कि क्लॉज बाय क्लॉज डिस्कशन कर लिया जाए और दो मंच सजाए, एक तरफ सरकार के लोग बैठेंगे और एक तरफ किसान आंदोलन में जो भी अपने आप को बुद्धिजीवी समझता है, योगेंद्र यादव समझते हैं तो वो आकर बैठ जाएंगे, कांग्रेस के लोग कम्युनिस्ट समझते हैं तो वो बैठ जाएंगे आके। तर्क पर तर्क करिए, तर्क का कुतर्क हो ही नहीं सकता, इसलिए तर्क पर तर्क करके उसका निर्णय निकालना चाहिए। नहीं तो सुप्रीम कोर्ट अगली बैठक में मुझे लगता है कि ये आदेश देने वाला है कि इनको एन केन प्रकार ने लाठी चलाकर हटाइए। मुझे लगता है ये अच्छा नहीं होगा। और जब हम अपनी लिमिट क्रॉस करते हैं तो सरकार के फेवर में चीज़ें जाती हैं, सरकार के अगेंस्ट में नहीं जाती। तो अभी तक आपका आंदोलन चल रहा था, सरकार फेवरेबल थी, लेकिन अब जब इसकी लिमिट क्रॉस हो जाएगी, कोर्ट भी एक बार कह देगा, तो सरकार इस पर फिर स्टेप लेने के लिए मजबूर हो जाएगी। इसलिए मुझे लगता है कि अभी हमको जो जो तथाकथित किसान आंदोलन करने वाले ओरिजिनल लोग हैं उनको सोचना चाहिए। बाकी जो उनके साथ भीड़ आ गई है, जो उनको डिस्टर्ब करना चाहती है, वो तो ऐसा कहेगी ही और वो इस प्रकार से आपको भड़काएंगी। Thank you very much.